जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय। 4pm news network में आज मैं हृदय से, दिल से, देशवासियों की तरफ से माननीय Supreme Court को धन्यवाद देता हूं। माननीय Supreme Court के देश के संविधान की रक्षा की है। सामान्य जनता जो तानाशाहों द्वारा सताई जाती है, जो एकतंत्र के सिद्धांतों पे विश्वास करने वाले गोडसेवादी, हिंसक और देश में लोकतंत्र को, संविधान को खत्म करने वाले लोगों द्वारा चलाई जाती है, माननीय Supreme Court महोदय, आपने इस देश की आबरू और हमारे सभ्यता और संस्कृति का रक्षा की है। इसके लिए मैं हृदय से आपका धन्यवाद देता हूं। और देश की अधिकांश जनसंख्या जो लोकतंत्र और संविधान में बिलीव करती है वो आपका धन्यवाद करती है। हृदय से आपका आभार। आपने बार-बार इस देश की आबरू को बचाया है। इस देश में जो एक तानाशाही प्रवृत्ति पनप रही है, जो सरकारी तंत्र के माध्यम से उनके नीतियों के खिलाफ संघर्ष करने वालों को सताने की नीति अपना रही है, बार-बार न्यायालय द्वारा, पंचों द्वारा, पंच परमेश्वर द्वारा इस देश के संविधान और लोकतंत्र की रक्षा की जा रही है। मैं गौरवान्वित हूं, मुझे गर्व है कि मैं भारतीय नागरिक हूं, इस पवित्र भूमि का नागरिक हूं, जहां लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए माननीय न्यायालयाधीश महोदय आप लोग देश में मौजूद हैं। जिस प्रकार से अनिल देशमुख को, जो महाराष्ट्र के होम मिनिस्टर थे, केंद्र सरकार दिल्ली द्वारा महाराष्ट्र की अस्मिता को धमकाते हुए अनिल देशमुख को, देशमुख साहब के माध्यम से, फडणवीस साहब के माध्यम से यह संदेश दिया गया, जो अनिल देशमुख ने खुद कोर्ट के एफिडेविट में कहा कि उनको संदेश भिजवाया गया था कि आप एक झूठा एफिडेविट दे दीजिए कोर्ट में, जिससे हम उद्धव ठाकरे और आदित्य ठाकरे को जेल में भेज सकें। अनिल देशमुख एक महाराष्ट्र की आन बान शान, महाराष्ट्र छत्रपति शिवाजी महाराज के महाराष्ट्र के निवासी जो होम मिनिस्टर थे, उन्होंने किसी चीज की परवाह न करते हुए सत्य का साथ दिया और अपनी निष्ठा नहीं बदली। जैसे बाकी महाराष्ट्र के बहुत सारे लोगों ने अपनी निष्ठा बदल ली दबाव में, चाहे वो अशोक चव्हाण हो, चाहे वो प्रफुल्ल पटेल साहब हों, चाहे वो छगन भुजबल साहब हों, चाहे अजीत पवार साहब हों, लेकिन कुछ लोग चट्टान की तरह अड़े रहे अपने सिद्धांतों के साथ और अपने जो आदर्श थे उसके साथ न छोड़ने के साथ। अनिल देशमुख ने शरद पवार को धोखा देना पसंद नहीं किया, शिवसेना के निर्दोष लोगों को फंसाना पसंद नहीं किया और तेरह महीने जेल में रहे। सारे परेशानियों को उन्होंने झेला। आप जानते हैं, चाहे राजनीतिक कैदी हो चाहे गैर राजनीतिक कैदी हो, जेल के अंदर किस प्रकार का ट्रीटमेंट मिलता है। और ये वो व्यक्ति जो देश, जो महाराष्ट्र जैसे बड़े प्रदेश का गृह मंत्री था, उसको यातनाएँ दी गई, लेकिन तेरह महीने उसने सहा और उसके बाद माननीय कोर्ट ने उनको निर्दोष पाते हुए छोड़ दिया और ये कहा कि इनके साथ कोई केस नहीं बनता। इसी प्रकार संजय राउत, जो शिवसेना उद्धव ठाकरे के बड़े नेता हैं और राज्यसभा के सांसद हैं, और अपनी निष्ठा उन्होंने नहीं बदली। जब उनको भी जेल भेजा गया काल्पनिक आरोपों के आधार पर, अपनी मां के पैर छूते हुए उन्होंने कहा कि मैं डिग डिगूँगा नहीं अपनी जगह से, उद्धव ठाकरे से अपनी जो मेरी निष्ठा है इसको नहीं छोड़ूँगा। जेल में रहे, चार पांच महीने जेल में रहे और कोर्ट ने वहां भी यह कहा कोई केस नहीं बनता, उनको छोड़ दिया गया। नवाब मलिक जो कि एनसीपी शिवसेना के, एनसीपी शरद पवार के बहुत बड़े नेता थे और बड़े मुखर होके बोलते थे, बिना डरे बोलते थे, लोकतंत्र को बचाने के लिए और संविधान को बचाने के लिए, उनको भी महीनों जेल में रखा गया, सताया गया, परेशान किया गया। अब जेल से छूटे हैं। भारतीय जनता पार्टी को आशा थी कि जेल में छूटे हैं, यातना हुई है, कोई धमकी दी होगी कि भारतीय जनता पार्टी में आ जाएंगे, नहीं, वो जाकर अपनी पुराने जो पार्टी है वहीं के लोगों से संपर्क कर रहे हैं। वो भारतीय जनता पार्टी युति में शामिल नहीं हुए, जैसे एकनाथ शिंदे ने उद्धव ठाकरे को धोखा देके किया और जैसा अजीत पवार ने अपने चाचा को धोखा करके किया। इसके बाद इन लोगों को चुभ रहा था सबसे ज्यादा वो आम आदमी पार्टी, जो दिल्ली में शासन में आ गई, जो पंजाब में शासन में आ गई, जो गुजरात में कई सीटें जीत गई, जो गोवा में सीटें जीत गई और एक नेशनल पार्टी बन गई। तो उसका उभार भारतीय जनता पार्टी को और सत्ताधीशों को सहन नहीं हुआ। एक काल्पनिक केंद्र, भाई सरकार तो नीति बनाने के लिए ही होती है, उसकी इंप्लीमेंटेशन तो ब्यूरोक्रेट्स करते हैं। एक नीति बनाई, शराब नीति बनाई, और शराब नीति को यह कहा गया ईडी सीबीआई के द्वारा यह दोषपूर्ण है और इसके अंदर पैसे का लेन देन हुआ है। भाई नीतियां दोषपूर्ण है या नहीं है उसके लिए जेल थोड़ी भेजा जाता है। जैसे मान लीजिए जो चुनावी बॉन्ड की नीति बनाई वो केंद्र सरकार ने बनाई, और ये नीति बाद में Supreme Court ने बहुत सारी सुनवाई करने के बाद ये निर्णय लिया कि असंवैधानिक है, गैर संविधान ये विरुद्ध है और ये अनकॉन्स्टिट्यूशनल है, चुनावी बॉन्ड जो लिया गया है। और जिस प्रकार से उसमें ब्लैकमेलिंग हुई है, बार्गेनिंग की गई है, बॉन्ड लिया गया है और वैक्सीन लगाई गई है, बॉन्ड लिया है और ठेके दिए हैं, वो सारी चीजें बल्कि स्टेट बैंक ऑफ india कोशिश कर रहा था ये सूचना Supreme Court न दी जाए, लेकिन Supreme Court हमारे पंच परमेश्वर हैं, उन्होंने सूचना 24 घंटे में निकलवा ली और देश के सामने पर्दाफाश हो गया कि चुनावी बॉन्ड में क्या-क्या हुआ। वो नीति दोषपूर्ण थी, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल थी, लेकिन उसमें कोई नीति बनाने वालों को जेल नहीं भेजा गया। और ये शराब नीति में अगर दोषपूर्ण नीति भी थी भी तो नीति वापस ले ली गई, उसमें जेल भेजने का क्या मतलब था? फिर कहा गया कि उसमें पैसे का लेन देन हुआ साहब, सौ करोड़ का लेन देन हुआ। अरे भाई सौ करोड़ का लेन देन हुआ, कहां हुआ, किसने दिया, किसने लिया, कहीं उसका कोई ट्रेस होगा, कहीं कोई उसका एविडेंस होगा, कहीं उसके कोई इलेक्ट्रॉनिक ट्रेल्स होंगे और पैसा कहीं जमा हुआ होगा, कहीं गया होगा, कहीं खर्च हुआ होगा, उसका कोई प्रूफ दे दीजिए। प्रूफ नहीं, बस अब है और हमको इन्वेस्टिगेट करने दीजिए। और इन्वेस्टिगेशन के नाम पर विकास प्रोसेस के माध्यम से आरोपियों को परेशान करा, उन्हें तेरह चौदह चौदह महीने जेल में रखा। सत्येंद्र जैन तीन साल से जेल में, Delhi सरकार के मंत्री थे, Delhi सरकार के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जेल में हैं, मनीष सिसोदिया जेल में थे, संजय सिंह जेल में थे। माने तीन तीन मंत्री Delhi सरकार के, जहां सात मंत्री कुल हैं, उसमें तीन मंत्री जेल में, और एक ही नीति बनाने के चक्कर में। और नीति दोषपूर्ण हो सकती है, लेकिन पैसे का कोई लेन देन नहीं, कोई मनी ट्रेल नहीं, कहीं कोई प्रूफ नहीं, कहीं कोई एविडेंस नहीं, लेकिन सत्ताधीश चाहते हैं कि जो सरकार डबल इंजन की ना हो उसको हम जेल भेजेंगे। भेज दिया। संजय सिंह को बेल मिल गई, आज मनीष सिसोदिया को बेल मिल गई। अब मनीष सिसोदिया को बेल मिलने का मतलब यह है कि अगर मनीष सिसोदिया को बेल मिल गई, वो तो तब भी फाइल पे दस्तखत करने वाले रहे होंगे, उस कमेटी के मेंबर रहे होंगे। अरविंद केजरीवाल को भी अभी बेल नहीं मिली, अब उनको भी पांच दस दिन में बेल मिल जाएगी। सत्येंद्र जैन को भी बेल मिल जाएगी। तो माननीय Supreme Court, आपका हृदय से आभार कि आपने देश के लोकतंत्र और संविधान और देश में जिस प्रकार की लोकतांत्रिक और न्यायिक प्रणाली है उसको सेव रखा, इसके लिए आपको कोटि कोटि धन्यवाद। और यह भी पर्दाफाश हो गया कि ये राजनीतिक हितों के लिए लोग लोकतंत्र को किस प्रकार ताक में रख सकते हैं। अब ये कहा जाता है कि साहब बार बार धनखड़ साहब तो पार्लियामेंट में कहते हैं, उधर वो ओम बिरला साहब पार्लियामेंट में कहते हैं, बार बार इमरजेंसी में चले जाते हैं, पचास साल पहले चले जाते हैं। अरे पचास साल जाने पहले जाने की आवश्यकता क्या है? उस समय भी तो यही होता था ना, एक ऑफिशियल इमरजेंसी डिक्लेयर की गई थी, उस इमरजेंसी के तहत जो इमरजेंसी डेमोक्रेटिक नहीं थी लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल थी, लोगों को जेल भेजा गया था, निर्दोष लोगों को जेल भेजा गया था, और आज भी वही हो रहा है। वो दूसरी बात है कि उस समय डिक्लेयर्ड इमरजेंसी थी, आज डिक्लेयर इमरजेंसी नहीं है। भाई हर केस में आप एक राजनीतिक व्यक्ति को जेल में भेजते हैं, उस राजनीतिक व्यक्ति को जेल में भेजते हैं जो अपोजिशन में है, और जो आपकी पार्टी में आ जाता है या आपसे समझौता कर लेता है, जो इंडिया अलायंस से अलायंस तोड़ देता है, उसके केस वापस हो जाते हैं, चाहे वो शुभेंदु अधिकारी हो, चाहे वो हेमंत बिस्वा शर्मा हो, चाहे वो अजीत पवार हो, चाहे वो प्रफुल्ल पटेल हो, चाहे वो सुनील जाखड़ हो, चाहे वो अमरिंदर सिंह हो, चाहे आरपीएन सिंह हो, चाहे वो सिंधिया साहब हो, चाहे वो जितिन प्रसाद हो। मतलब पॉइंट ये है कि जो लोग अपोजिशन में हैं वो जेल, और जो आरोप लगाएंगे और जो आपकी पार्टी में आ जाएंगे, आपसे गठबंधन कर लेंगे, उनके लिए सब कुछ। ये कौन सा लोकतंत्र है? ये किस प्रकार से संविधान की हत्या नहीं? लेकिन चलिए, माननीय Supreme Court ने, बाकी हाई कोर्ट ने और न्यायालयों ने, और जिस प्रकार से माननीय Supreme Court में मनीष सिसोदिया के मामले में लोअर कोर्ट्स को डांट लगाई है और ईडी सीबीआई को डांट लगाई है, पहले स्टेट बैंक ऑफ india को चुनावी बॉन्ड के मामले में डांट लगाई थी, तो मुझे लगता है कि हम लोगों को इस बात के लिए गौरवान्वित होना चाहिए, हमें इस बात के लिए गर्व होना चाहिए कि जितना भी कोशिश कर लें सत्ता में बैठे हुए लोग, चाहे इंदिरा गांधी ने किया हो, आज भारतीय जनता पार्टी के लोग करें कि तानाशाही ले आए इस देश के अंदर, लोकतंत्र को खत्म कर दें, संविधान को खत्म कर दें, तो मुझे आज ये आशा जगी है कि माननीय Supreme Court ऐसा नहीं होने देगा, संविधान की रक्षा करेगा, हमारे लोकतांत्रिक मूल्यों की रक्षा करेगा और देश की एकता अखंडता को बरकरार करने के लिए जो इस प्रकार के विपक्षी दलों को आतंकित करके, आक्रांतिक करके जिस प्रकार से उन्हें घुटनों के बल लाया जाता है और लोग लोग विरोध करते हैं उन्हें जेल भेज दिया जाता है, जो घुटने टेक देते हैं अपनी पार्टी में ले लिया जाता है। इस पे आज का निर्णय लोकतंत्र और संविधान के लिए एक शुभ दिन है। जय संविधान, जय भीम, महात्मा गांधी की जय।